सात नवंबर देव दिवाली, शिवलिंग पर चढ़ा दें यह एक चीज़ 24 घंटे में बदल जाएगी आपकी दुनिया। कार्तिक महीने की पूर्णिमा तिथि को देव दिवाली का पर्व मनाया जाता है। इसे लोग देव दिवाली के नाम से मनाते हैं। यह दिवाली यानी दीपावली के पंद्रह दिन बाद पड़ता है और इस साल देव दिवाली सात नवंबर को मनाई जाएगी। खास करके बनारस में देव दिवाली का त्यौहार बहुत ही उत्सव के साथ मनाते हैं, समर्पण के साथ ऐसा है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन गंगा नदी में दीपदान की परंपरा है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार देव दिवाली भगवान शिव के त्रिपुरासुर पर विजय प्राप्त करने की खुशी में मनाया जाता है। देव दिवाली को लेकर के एक धार्मिक मान्यता है कि इस दिन देवतागण पृथ्वी पर आते हैं और काशी में देव दिवाली मनाते हैं, इसलिए इसे देव दिवाली कहते हैं। इस दिन दीपदान का विशेष महत्व होता है। तो आइए जानते हैं देव दिवाली की शुभ तिथि, शुभ मुहूर्त, दीपदान का महत्व और इससे जुड़ी पौराणिक कथाएँ। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और हमारे द्वारा आप लोगों को अच्छी अच्छी जानकारी मिलती है, इसलिए आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहता है कि आप लोगों का सपोर्ट भी मिलता रहे। इसके लिए वीडियो को आप लाइक ज़रूर करिए और इसे शेयर करिए अपने दोस्तों को भी, ताकि समय पर सभी लोगों को जानकारी मिल सके। और चैनल से जुड़ने के लिए हो सके तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लिया करें। कमेंट में लिखेगा हर हर महादेव। हमारे चैनल का मकसद है कि आप जो हमारे सभी दर्शक हैं उन्हें एक बेहतर से बेहतर जानकारी प्रदान की जाए और समय पर मिल जाए। तो देव दिवाली भगवान शिव जी को समर्पित है। भगवान शिव जी के प्रसन्नता के लिए ये देव दिवाली मनाया जाता है। जिस प्रकार हम सब प्रायः दीपावली का त्यौहार मनाते हैं माता लक्ष्मी जी की प्रसन्नता के लिए, देवउठनी एकादशी मनाते हैं भगवान विष्णु जी की प्रसन्नता के लिए, उसी प्रकार देव दिवाली मनाया जाता है भगवान शंकर की प्रसन्नता के लिए। तो पौराणिक कथा के अनुसार भगवान शिव के अनुसार भगवान शिव के बड़े पुत्र, जिसे हम कार्तिकेय के नाम से जानते हैं, ये देवताओं के सेनापति कहे गए हैं। ये जो ताड़कासुर का वध किया, तब जो ताड़कासुर के जितने भी पुत्र हुए, तीन पुत्र हैं, तीन पुत्र हुए, अपने पिता की मृत्यु का बदला लेने के लिए ताड़कासुर के तीनों बेटे ताड़काक्ष, कमलाक्ष और विद्र माली ये प्रण लिया कि इन तीनों को त्रिपुरासुर के नाम से जाना। क्यों प्रण लिया, क्यों इन लोगों ने प्रण लिया, आइए इस वीडियो में जानते हैं। तो तीनों ने कठोर तप किया, ब्रह्मा जी को प्रसन्न किया और अमृत का वरदान मांगा, लेकिन ब्रह्मा जी ने यह वरदान देने से इनकार कर दिया और कहा कि तुम और कुछ मांग सकते हो।
कथा बड़े ध्यान से सुनना, तब आपको समझ में आएगा। तो त्रिपुरासुर ने वरदान में मांगा कि हमारे लिए निमित्त, यानी कि हमारे लिए निमित्त तीन पुरियाँ जब अभिजीत मुहूर्त नक्षत्र में एक पंक्ति में हो और क्रोध अर्थात जो क्रोधी व्यक्ति, क्रोधी देवता, वो अत्यंत शांत होकर के असंभव रथ पर सवार होकर के असंभव बाण से मारना चाहे तभी हमारी मृत्यु हो। ब्रह्मा जी ने तथास्तु कह दिया और फिर त्रिपुरासुर बहुत ही बलशाली हो गया, इसका आतंक आतंक बढ़ गया। देवदानव सबको यानी कि परेशान करने लगे। अंत में परेशान होकर सभी देवता ऋषि मुनि भगवान शिव के शरण में पहुँचे। सभी ने महादेव से अपनी व्यथा कही तो उन्होंने देवताओं को अपना आधा बल देकर त्रिपुरासुर का सामना करने के लिए कहा, लेकिन सभी देवता भगवान के बल को संभाल नहीं पाए। फिर स्वयं शिव ने त्रिपुरासुर का वध करने का यानी कि संकल्प लिया। फिर देवता गण ने अपना आधा बल भगवान शिव को दिया। फिर भगवान शिव ने रथ पर सवार होकर असंभव धनुष पर बाण चढ़ा लिया और अभिजीत नक्षत्र में तीनों पुरियों को एक पंथ में आते ही त्रिपुरासुर पर आक्रमण कर दिया। प्रहार होते ही तीनों पुरियाँ जलकर भस्म हो गई और त्रिपुरासुर का अंत हो गया। तभी से शिव को त्रिपुरारी भी कहते हैं और कार्तिक पूर्णिमा को यानी इस दिन को त्रिपुरासुर का वध हुआ था। इसलिए इनकी प्रसन्नता में सभी देवतागण शिव की नगरी काशी में पहुँचते हैं और आज के दिन अर्थात देव दिवाली के दिन फिर यानी कि के दिन गंगा स्नान करके बाद में दीपदान करते हैं, खुशियाँ मनाते हैं। इस दिन से पृथ्वी पर देव दिवाली पर्व की मनाने लगे। तो हिंदू पंचांग के अनुसार देव दीपावली कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि को मनाई जाती है। तो इस साल कार्तिक पूर्णिमा तिथि की शुरुआत सात नवंबर 2022 को शाम चार बजकर के पंद्रह मिनट से शुरू हो रही है। तो वहीं पूर्णिमा की समापन आठ नवंबर की शाम चार बजकर इकतीस मिनट पे होगा। तो ऐसे में देव दीपावली का पर्व सात नवंबर 2022 को मना सकते हैं, अर्थात सोमवार को मना सकते हैं। दीपदान का महत्व प्रदोष काल में है तो इसका महत्व और भी बढ़ गया। सात नवंबर को प्रदोष काल पाँच बजकर चौदह मिनट से शाम सात बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। इस समय दीपदान कर सकते हैं, ये समय बहुत ही शुभ माने जाते हैं। इस दिन भगवान शिव की कृपा प्राप्त करने के लिए, चूँकि सोमवार का भी दिन है, इस बार देव दिवाली सोमवार के दिन पड़ रही है, सात नवंबर सोमवार का दिन है, इसलिए सोमवार के दिन महादेव को समर्पित है और इन्हीं के उपलक्ष्य में ये देव दिवाली भी, त्रिपुरारी पूर्णिमा भी पड़ रही है, इसलिए भगवान शिव की इस दिन पूजा आराधना जरूर करें।
उनकी पूजा आराधना में कोई भी कसर ना छोड़े। महादेव के शिवलिंग पर आप यानी कि एक चीज़ चढ़ा दें तो 24 घंटे में ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। महादेव की कृपा से हर कष्ट दूर होंगे और आपकी दुनिया बदल जाएगी। तो आपको इस दिन भगवान शिव की पूजा आराधना करें। सबसे पहले यानी आप उठें, नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें और फिर आप एक लोटा ले लें, तांबे का लोटा ले लें, फिर शुद्ध जल भर लें। उसमें थोड़ा सा चावल, थोड़ी सी मिश्री, सफ़ेद पुष्प डाल लें, थोड़े से कच्चा दूध डाल लें, फिर आप ले जाकर यानी कि शिवलिंग पर चढ़ा दें और साथ में बेलपत्र भी लेकर जाएं और शिवलिंग पर चढ़ा दें और अपनी मनोकामना बोलें। 24 घंटे के अंदर आपकी हर मनोकामना पूरी हो जाएगी। आपकी दुनिया खुद आप अपनी दुनिया बदलते हुए देखेंगे। 24 घंटे के अंदर महादेव की कृपा बरसेगी। घर परिवार में हर जगह आपको सुख समृद्धि का लाभ देखने को मिलेगा। शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी, कार्य सिद्धि की प्राप्ति होगी, प्रत्येक कार्यों में सफलता प्राप्त होगी। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। धन संपत्ति का लाभ मिलेगा। कार्यों में चली आ रही परेशानियां दूर होगी। धन के लाभ में बड़े असर देखने को मिलेंगे। कुछ महत्वपूर्ण अवसर आपको प्राप्त होंगे। जो कुछ भी समस्याएं थी, जो कुछ भी परेशानियां थी, आपकी दूर होगी। तो धन संपत्ति में भी लाभ होगा, कार्यों में भी परेशानियां थी वो भी दूर होंगी। लाभ की स्थिति बनी रहेगी, लगातार आमदनी बढ़ेगी। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक मुनाफा प्राप्त होगा। जो कुछ भी कार्य अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। महत्वपूर्ण सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। तो स्थितियाँ काफ़ी विशेष रहेगी, धन संपत्ति का लाभ मिलेगा और ये स्थितियाँ काफ़ी विशेष रहने वाली है। तो इस प्रकार से आपको ये फ़ायदा जरूर मिलता हुआ नजर आएगा। तो देव दिवाली के दिन सोमवार का दिन भी पड़ रहा है, इसलिए इस दिन अगर आप चाहते हैं कि संतान की प्राप्ति हो और वैवाहिक जीवन सुखमय रहे, हर प्रकार से धन की प्राप्ति हो, 24 घंटे में आपकी दुनिया बदल जाए, किस्मत चमक जाए, सोई किस्मत चमके, तो आपको इस दिन शिवलिंग पर आप थोड़ा सा धतूरा और भांग जरूर चढ़ा दें और कच्चा दूध ए यानी अगर आपके पास कच्चा दूध है गाय का तो अति उत्तम है, नहीं तो थोड़ा सा आप जल ले लें और उसमें गंगा जल डालकर शिवलिंग पर चढ़ा दें तो सोने पर सुहागा, महादेव की कृपा बरसेगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। महादेव दौड़े दौड़े आपकी रक्षा करने चले आएंगे और हर प्रकार से लाभ मिलेगा। तो पूर्णिमा के दिन शिवलिंग पर जरूर आप चढ़ा दें, बेलपत्र चढ़ा दें, भांग चढ़ा दें, धतूरा चढ़ा दें, शमी के पत्र चढ़ा दें, इनसे विशेष लाभ होता है। हर प्रकार के संकट यानी कि आपको जो भी तो होते हैं संकट वो भी दूर होते हैं और महादेव की कृपा बरसती है। तो इस प्रकार से आप जरूर इस दिन पूजा आराधना जरूर करें। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कमेंट में लिखेगा हर हर महादेव।